A very good evening to all of you दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का YT Education पे। रोज शाम को आठ बजे हम लेकर आते हैं आपके लिए बिहार दरोगा के मुख्य परीक्षा से रिलेटेड वो सारे प्रश्नोत्तर जो कि आपके हर एक टॉपिक से रिलेटेड होते हैं। वीडियो अगर आप लोग हमारा रोज देखते हैं तो आज सेट है आपके लिए 102 यानी कि 102। जी हाँ, मुख्य परीक्षा की तैयारी में हम आपके साथ शुरू से जुड़े हुए हैं। इनफैक्ट प्रीलिम्स में भी हम आपके साथ हैं और अब यहाँ पे मेंस के लिए भी 100 से ज़्यादा सेट आपको दिए जा चुके हैं। हर सेट में लगभग 100, 60 और अब 50 क्वेश्चन दिए जा रहे हैं। क्योंकि देखिए एग्जाम का अभी जैसे ही शेड्यूल दे दिया जाएगा, मैं आपके लिए ये 100 सेट का क्वेश्चन आर लेकर आऊँगा। हिंदी का जो सेट है वो भी आपको साथ में ही कराया जाएगा। तो एग्ज़ाम के डेट आने में अभी समय है, आई थिंक मुझे लगता है कि सितंबर टच कर ही जाएगा, इसलिए आप लोग भी थोड़ा सा तैयारी करते रहिए। घर बैठे हैं तो थ्योरेटिकल पार्ट पढ़ते रहिए। चलिए अब शुरुआत करते हैं आज के सेट का। जी हाँ, जो छात्र यहाँ पे बिहार ईएसआई या एएसआई या फिर bpssc यानी कि बिहार एसएससी का मेंस का तैयारी कर रहा है, वो छात्र भी इस वीडियो को जरूर देखेगा और अपनी क्षमताओं को जरूर यहाँ पे जज करेगा इस वीडियो के माध्यम से। 50 में कितने क्वेश्चन आपके सही हो रहे हैं ये हमें लास्ट में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों आज का पहला प्रश्न देखने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल के इस रेड कलर के बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल के आइकन को दबा के, ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से आपको जा सके। चलिए दोस्तों तो शुरुआत करते हैं और एक इंपॉर्टेंट सूचना आपके लिए जो छात्र यहाँ पे अभी देख रहे हैं वीडियो, दोस्तों दोपहर को 12 बजे अब आपको एक वीडियो मिलेगा जो कि स्टैटिक जीके से रिलेटेड होगा। रोज वो 20 से 25 क्वेश्चन का सेट होगा जिसमें कि हर दिन अलग-अलग टॉपिक के स्टैटिक जीके दिए जाएंगे। ठीक है, तो ये टाइम आप लोग नोट कर लेंगे। और सुबह के टाइम में करंट अफेयर का सिनारियो भी आपको दिया जाएगा, लेकिन मैं आपको बता दूंगा अभी सुबह के 9 बजे का कौन सा वीडियो आने वाला है। चलिए धन्यवाद। पहले क्वेश्चन के साथ आते हैं यहाँ पे और आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। दोस्तों आंसर करेंगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का, खेल कूद जगत में थर्ड आई का संबंध किससे है? ये क्वेश्चन शायद आप लोग सभी जानते होंगे और मुझे लगता है कि आंसर भी आप लोग सभी सही करेंगे। यहाँ पे फटाफट आंसर करेंगे दोस्तों। यहाँ पे इट्स अ बी, जिनका उत्तर आ रहा है यहाँ पे क्रिकेट, नोट कर लेंगे। जिसका उत्तर आ रहा है B cricket is the right answer. जी हाँ, थर्ड आई, थर्ड आई आप लोग खेले होंगे खेल, थर्ड एम्पायर का होता है। जी हाँ, नोट कर सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर टू पे चलते हैं। आदि मानव से सबसे पहले सीखा, हमने आदि मानव से सबसे पहले क्या सीखा है? चलिए आंसर करेंगे यहाँ पे जल्दी से कमेंट बॉक्स में। एक एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। बिल्कुल, जिनका उत्तर आ रहा है दोस्तों, आग जलाना, A is the right answer. आग जलाना, A is the right answer. Question number three पे आते हैं दोस्तों, मेगास्थनीज किसके शासनकाल में भारत आया था? मेगास्थनीज किसके शासनकाल में भारत आया था? जल्दी से आंसर करेंगे। बिल्कुल दोस्तों, भारत पर आक्रमण किया था किंतु उसे संधि करने का विवश होना पड़ा था। जी हाँ, मेगास्थनीज नाम का राजदूत चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था। नोट कर सकते हैं, आंसर हमारा बी हो जाएगा। It's a right answer. चलिए क्वेश्चन नंबर फोर पे चलते हैं। आपके सामने आ चुका है क्वेश्चन नंबर चार का उत्तर कीजिएगा जल्दी से। क्वेश्चन बड़ा देखकर छोड़िएगा नहीं क्वेश्चन को, क्योंकि क्वेश्चन बहुत आसान है। निम्नलिखित में से किस राष्ट्रवादी ने भारत के लिए स्वशासन को वर्तमान दशाओं में भारत के प्राचीन जीवन की निष्पत्ति और राजनीति में वेदांतिक करके आदर्शों को अंतिम निष्पत्ति किया है? तो वो कौन है? बिल्कुल याद रखिएगा, it's a Shrimati Annie Besant. Note कर सकते हैं दोस्तों, श्रीमती एनी बेसेंट, नोट कर लीजिएगा, Annie Besant. Okay, question number D is the right answer. दोस्तों डॉक्टर एनी बेसेंट जो कि एक अग्रणी आध्यात्मिक आध्यात्मिक थियोफिस्ट भी थी, जी हाँ, थियो थियोसेफिस्ट भी थी, महिला अधिकारी का समर्थन किया है इन्होंने, लेखक भी थी और वक्ता भी थी, भारत प्रेमी महिला थी ये, इसलिए इनको जाना जाता है एनी बेसेंट को। इनका जन्म एक अठारह सौ सैंतालीस में हुआ था, ये आप ध्यान रखेंगे। इनकी मृत्यु दोस्तों 1933 में हुई और ये इनकी राष्ट्रीयता यानी कि जो ये सिटीजनशिप था इनका वो ब्रिटिश का था, यानी कि इंग्लैंड की रहने वाली थी। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे। चलिए आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फाइव का। भारत एक संसदीय लोकतंत्र के रूप में ज्ञात होता है क्योंकि, बिल्कुल जिनका उत्तर आ रहा है दोस्तों इट्स सी, नोट कर लीजिएगा, आंसर हो जाएगा क्योंकि ये कार्यपालिका के संसद के प्रति उत्तरदायी होते हैं। नोट कर सकते हैं आंसर यहाँ पे, it's a C is the right answer. Question number six दोस्तों, भारत में नीति आयोग की स्थापना कब की गई? भारत में नीति आयोग की स्थापना कब की गई? चलिए आंसर होगा यहाँ पे इट्स अ सी 2015 में। जी हाँ, भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई और ये जो दोस्तों नीति आयोग है 1 जनवरी 2015 को लागू किया गया। जी हाँ, आपको मैं बताना चाहूँगा कि 15 मार्च 1950 को केंद्रीय मंत्रिमंडल के द्वारा पारित प्रस्ताव के द्वारा यहाँ पे योजना की स्थापना की गई थी और इसे योजना आयोग के नाम से जाना जाता था। योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो पीएम होता है, यानी कि प्रधानमंत्री होता है। और 13 अगस्त 2014 को एक योजना आयोग को खत्म किया गया। कब खत्म किया गया है ये नोट कर सकते हैं आप लोग, ठीक है। ये एक नोटेबल है यहाँ पे, तेरह अगस्त 2014 को जी हाँ योजना आयोग को खत्म किया गया और इसकी जगह पे नीति आयोग का गठन किया गया। नीति आयोग भारत सरकार की एक थिंक टैंक है, ठीक है, जो कि एक जनवरी 2015 को ये स्थापित की गई। इसके अध्यक्ष प्रधानमंत्री ही होते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर करेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा भारत की आर्थिक आयोजना, आयोजन का उद्देश्य नहीं है? चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन पे चलते हैं, फटाफट आंसर कीजिएगा। जनसंख्या वृद्धि, बिल्कुल सही उत्तर आ रहा है आप लोगों का, A is the right answer. जी हाँ, आर्थिक योजनाओं से ही इसका कोई संबंध नहीं है जनसंख्या वृद्धि का, बाकी औद्योगिक, आर्थिक और रोजगार से संबंधित बिल्कुल है यहाँ पे। चलिए क्वेश्चन नंबर एट पे आते हैं दोस्तों, फटाफट आंसर कीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए ताकि ऐसे क्वेश्चन डेली आपके लिए लेकर आए हम। जी हाँ, और आपका एक लाइक और शेयर हमारा मोटिवेशन बढ़ाएगा ताकि इस वीडियो को और भी अच्छा बनाकर लाया जा सके आप सभी के लिए। भारतीय रिजर्व बैंक से क्वेश्चन है। देखिए भारतीय रिजर्व बैंक का अगर सवाल पूछे तो तीन चीजें ध्यान रखिएगा। इसका गवर्नर अभी शक्तिकांत दास हैं और ये इसका हेडक्वार्टर कहाँ है तो मुंबई में है। सबसे पहले इसका हेडक्वार्टर कहाँ था तो कोलकाता में था। याद रख सकते हैं आरबीआई के बारे में ये तीन चीजें। आरबीआई यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया किस राज्य के, जी हाँ चलिए, इस दराकर के कारोबार का निष्पादन नहीं करता है। चलिए आंसर कीजिएगा क्वेश्चन नंबर एट का। जी हाँ दोस्तों, जम्मू कश्मीर का। जी हाँ, आंसर हमारा बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट का आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? It's a B is the right answer. चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन पे चलते हैं। आंसर कीजिएगा दोस्तों, लोकसभा का पाँच वर्ष का समय सामान्य कार्यकाल समाप्त होने से पहले कौन भंग कर सकता है? लोकसभा का पाँच साल का सामान्य कार्यकाल समाप्त होने से पहले इसको कौन भंग कर सकता है? बिल्कुल, इसको सिर्फ और सिर्फ भंग कर सकते हैं हमारे देश के राष्ट्रपति। सी आंसर करेंगे। और सिफारिश किसकी होनी चाहिए? तो प्रधानमंत्री की सिफारिश पे होनी चाहिए। यदि प्रधानमंत्री चाहता है कि उसका जो कार्यकाल है उसको भंग किया जाए तभी राष्ट्रपति उसको पारित कर सकता है और उसको भंग कर सकता है। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन पे चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर करेंगे, आप लोग के सामने आ चुका है। तिहत्तरवां संशोधन के बाद निम्नलिखित में से वह पहला राज्य कौन सा था जिसे कि पंचायती राज संस्थाओं के सीधे चुनाव कराए गए? बिल्कुल, बहुत सही उत्तर कर रहे हैं आप लोग यहाँ पे। अगर आंसर कर रहे हैं दोस्तों, it's Madhya Pradesh is the right answer. जी हाँ दोस्तों, नोट कर सकते हैं, आंसर हमारा हो जाएगा ए मध्य प्रदेश, जो कि पंचायती राज संस्थाओं के सीधे चुनाव करा चुका है। तिहत्तरवें संशोधन के बाद ये पहला राज्य बना था। दोस्तों क्वेश्चन बनेगा, तिहत्तरवां संशोधन कब हुआ था?
तो याद रखिएगा ये क्वेश्चन भारत में तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संशोधन हुआ था सन उन्नीस सौ बानवे में, ये दोनों ही एक साथ हुए थे, ध्यान रखिएगा। और यहाँ पे दोस्तों नगर पालिकाओं और संवैधानिक दर्जा भी दिया गया इस संशोधन में। इस संशोधन के माध्यम से संविधान के भाग नौ का जोड़ा गया और एक जून उन्नीस सौ तिरानवे से इसको प्रभावी भी किया गया था। ठीक है, तिहत्तरवां और चौहत्तरवां, ठीक है, ध्यान रखेंगे। क्वेश्चन नंबर इलेवन पे आते हैं। भारतीय संविधान के निर्माताओं के मन तथा आदर्शों की झलक मिलती है किसमें? ये भी पॉलिटी से क्वेश्चन है, आंसर करेंगे जल्दी से। जी हाँ दोस्तों, भारतीय संविधान के निर्माताओं के मन तथा आदर्शों की झलक मिलती है, आंसर होगा दोस्तों प्रस्तावना में, इट्स ए. जी हाँ दोस्तों, आंसर क्या होगा? इट्स ए, प्रस्तावना में इज द राइट आंसर. जी हाँ, भारत का संविधान में प्रस्तावना में। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे चलते हैं। जैतून की शाखा प्रतीक है, जैतून की शाखा प्रतीक है, बिल्कुल आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे ये एक प्रतीक है। और देखिए आज का हमारा जो सुबह बारह बजे का क्यूज, क्यूज नहीं कह सकते, एक स्टैटिक जीके का जो वीडियो था वो प्रतीक से ही रिलेटेड था, तो वहाँ पे करीब तीस क्वेश्चन आपको दिए गए हैं, तो उस चीज़ को जाके जरूर नोट कर लीजिएगा। और ये होता है शांति का प्रतीक, A is the right answer. दोस्तों अगर आपसे पूछूं मैं कि सफ़ेद झंडा किसका प्रतीक है, तो याद रखिएगा संधि और समर्पण का चिन्ह होता है। संधि एक होता है जब एमयू पे हस्ताक्षर होता है तो देखेंगे आप सफ़ेद झंडा वहां पे जरूर रहेगा। चक्र, तो चक्र प्रतीक है दोस्तों प्रगति का प्रतीक है। जी हाँ, चक्र जो है वो प्रगति का प्रतीक है। और कमल का फूल, तो ये कमल का फूल आप भारतीय जनता पार्टी से मत जोड़िएगा। जी हाँ, ये कमल का फूल संस्कृति और सभ्यता का प्रतीक है हमारे देश का, ठीक है, ये हमारे संविधान में उल्लेखित है, ठीक है। तो ये चार चीजें आप नोट करके जरूर रख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे आते हैं। अंतरा, अंतरा किस देश की समाचार एजेंसी है? ठीक है, आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर तेरह का। चलिए आंसर कीजिएगा इंडोनेशिया। जी हाँ, B is the right answer, Indonesia. Indonesia. अब दोस्तों यहाँ पे इंडोनेशिया से रिलेटेड क्वेश्चन जरूर पूछेगा, बिल्कुल याद रखिएगा। इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता होती है और इंडोनेशिया जो है इसकी राजधानी जो है सबसे बड़ा शहर जकार्ता ही है इंडोनेशिया का, जो कि एक गणराज्य और दक्षिण पूर्व एशिया और ओशिनिया के स्थित है। दोस्तों नोट कर सकते हैं। चलिए यहाँ पे मुस्लिम आबादी क्षेत्र है, ये देश है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, सोना चांदी और लोहा में सबसे अधिक तनय होता है। चलिए आंसर करेंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का। बिल्कुल सबसे ज़्यादा सोना होता है दोस्तों। जी हाँ, आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे चलते हैं। जब आपतन कोण क्रांतिक कोण के बराबर होता है तब आप अपवर्तन का कोण क्या होता है?
फटाफट आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 15 का। जी हाँ दोस्तों, नोट कर सकते हैं इट्स अ, जी हाँ सी यानी कि 90 डिग्री होता है। नोट कर सकते हैं इट्स अ सी 90 डिग्री होता है। क्वेश्चन नंबर दोस्तों 16, सोलर कुकर में किस दर्पण का प्रयोग होता है? जल्दी से आंसर करेंगे। सोलर कुकर में किस दर्पण का प्रयोग होता है? बिल्कुल, जिनका उत्तर आ रहा है दोस्तों यहाँ पे ए, अवतल दर्पण का। बिल्कुल याद रखिएगा, ये सर्वोत्तम दर्पण होता है। जी हाँ, अवतल दर्पण। और ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि एकमात्र प्रकार का दर्पण है जो कि सूर्य के प्रकाश को एकल केंद्रित बिंदु की ओर दर्शाता है। क्या? एकल केंद्रित बिंदु की ओर, एकदम पॉइंट पे दर्शाएगा उसको, ठीक है। इसलिए इसको क्या कहते हैं दोस्तों? सर्वोत्तम दर्पण कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 पे आते हैं। फोटोग्राफी का आविष्कार किसने किया था? चलिए आंसर कीजिएगा। इसका आविष्कार हुआ था, ये आप नोट कर सकते हैं यहाँ पे 1826 में, ठीक है। और जितने भी लोग जुड़ रहे हैं प्लीज वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा जरूर। फोटोग्राफी यानी कि धातु में, ठीक है, इसका आविष्कार 1826 में किया गया था। किसने किया था? तो जी निप्से ने किया था। जी हाँ, इनका नाम नोट कर सकते हैं, G Nipsey is the right answer. G Nipsey is the right answer, note कर सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 18 पे चलते हैं और यहाँ पे आंसर क्या होगा? आविष्कार किसने किया था? जी हाँ, आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर यहाँ पे फोकस टॉलबेट। देखिए यहाँ पे सॉरी जी निप्से मैंने बोल दिया, और जी निप्से ने क्या किया था दोस्तों यहाँ पे? तो फोटोग्राफी धातु का आविष्कार किया था और इसका आविष्कार किया गया था दोस्तों 1835 में फोकस टॉलबोट के द्वारा, ठीक है, फोकस टॉलबेट के द्वारा। फोटोग्राफी में धातु का आविष्कार किया गया था 1826 में जे निप्से के द्वारा, ठीक है। चलिए याद रखेंगे, थोड़ा यहाँ पे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे है, यहाँ पे डी आंसर कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर 18 पे आते हैं, थोड़ा न्यूमेरिकल है यहाँ पे, आंसर जरूर कीजिएगा। यदि 5 ओम के प्रतिरोध की एक तार से 2 एम्पियर की धारा बहती है तो तार के छोरों के बीच विभवांतर क्या होगा? चलिए तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे, यदि 5 ओम के प्रतिरोध के एक तार से 2 एम्पियर की धारा बहती है तो तार के छोरों के बीच विभवांतर हमारा 10 वोल्ट का होगा। ये आप कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। C is the right answer. Next question पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 19 पे। जूल प्रति सेकंड किसकी इकाई है? जूल प्रति सेकंड किसकी इकाई है? जी हाँ, आंसर करेंगे जल्दी से।
बिल्कुल जी हाँ दोस्तों, इट्स अ शक्ति। नोट कर सकते हैं आंसर यहाँ पे क्या होगा, शक्ति। B is the right answer. Power का ये क्या है दोस्तों, इकाई है एक जूल प्रति सेकेंड। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे चलते हैं दोस्तों। ट्वेंटी के क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा यहाँ पे, शरीर के, शरीर में कैल्शियम नामक खनिज का कमी, कमी से कौन सा रोग होता है? चलिए आंसर करेंगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का, शरीर में कैल्शियम नामक खनिज की कमी कौन से रोग से होता है? अस्थि और दंत विकार से। आंसर क्या करेंगे, इट्स ए, अस्थि और दंत विकार से होता है। नोट कर सकते हैं, आंसर हमारा ए हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पे चलते हैं दोस्तों। कैल्सीफेरोल किस विटामिन का रासायनिक नाम है? कैल्सीफेरोल, चलिए आंसर करेंगे, कैल्सीफेरोल किस विटामिन का रासायनिक नाम है? चलिए आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे it's a D, vitamin D. जी हाँ दोस्तों, डी हो जाएगा आंसर यहाँ पे, विटामिन डी का नाम है कैल्सीफेरोल। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू पे चलते हैं, फटाफट आंसर कीजिएगा। निम्नलिखित में से किस तना का मुख्य कार्य खाद्य संश्लेषण है? किस तना का, यहाँ पे दोस्तों क्वेश्चन पूछा है कि किस तना का मुख्य कार्य खाद्य संश्लेषण होता है, तो यहाँ पे आंसर याद रखिएगा दोस्तों, नागफली। आंसर हमारा डी हो जाएगा, नागफली। ठीक है दोस्तों, अंग्रेजी में अगर अनुवाद किया जाए इसको तो कंटेंट कहते हैं इसको, ठीक है, और कॉटेगस इसका जो आमतौर पे जो नाम है इसका साइंटिफिक, ये भी ध्यान रखेंगे नागफली का। नागफली दोस्तों कांटेदार होता है, ये भी ध्यान रखेंगे, ये कांटेदार एक पौधा होता है जो कि रेगिस्तान के क्षेत्रों में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। वैसे उच्च वर्गीकरण अगर देखा जाए इसका तो दोस्तों मेलिनी है और क्रम जो है इसका रोजेंस है, रोजेल्स, ठीक है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री पे चलते हैं दोस्तों। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? देखिए चार कथन है यहाँ पे आपके पास, आंसर जरूर कीजिएगा यहाँ पे, और एक कथन पांचवा भी है, ठीक है, ये मैं आपको दिखला देना चाहता हूँ, यहाँ पे आंसर कीजिएगा। भारत में ऊनी वस्त्र की पहली मिल अठारह सौ छिहत्तर में कानपुर में स्थापित की गई। तो क्वेश्चन बनता है कि भारत में ऊनी वस्त्र पहली मिल कब स्थापित हुई थी? बिल्कुल आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे, ये तो बिल्कुल सही है, अठारह सौ जी हाँ छिहत्तर में, और सूती वस्त्र का अठारह सौ अठारह में, याद रखेंगे। भारत में लगभग चौवन दशमलव बहत्तर किलोमीटर का सड़क नेटवर्क विश्व का दूसरा सबसे बड़ा नेटवर्क है। तो ये दो कथन तो यही सत्य हो गए, यानी कि आपका कथन ई होगा, कंफर्म है यहाँ पे कि एक से अधिक यहाँ पे आंसर होगा। ओके, आंसर ई कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, भारी जल का रासायनिक नाम क्या है? भारी जल का रासायनिक नाम क्या है? जी हाँ दोस्तों, इसको कहते हैं डी टू ओ, नोट कर सकते हैं ड्यूटेरियम ऑक्साइड, नोट कर सकते हैं deuterium oxide is the right answer. Next question पे चलते हैं ट्वेंटी फाइव पे, जिप्सम का रासायनिक सूत्र क्या है? जिप्सम का रासायनिक सूत्र क्या है? चलिए आंसर करेंगे।
दोस्तों आंसर कीजिएगा it's A C A S O four two H two O, C A S O four two H two O is the right answer. Question number twenty six, oxygen में ओजोन बनाने के लिए निम्नलिखित में से किसका आवश्यक पड़ता है? ऑक्सीजन में ऑक्सीजन से ओजोन बनाने के लिए निम्नलिखित में से किसका आवश्यकता पड़ता है? आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे it's a, जी हाँ, पराबैंगनी किरणों की। जी हाँ, B is the right answer. Note कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन पे चलते हैं। ओजोन प्रभावित करती है किसको? दोस्तों आंसर करेंगे यहाँ पे ओजोन प्रभावित करती है किसको? बिल्कुल यहाँ पे आंसर करेंगे दोस्तों पारे तथा चांदी को सबसे ज्यादा प्रभावित करती है। आंसर क्या कर लेंगे? A is the right answer. फटाफट आंसर करते हैं यहाँ पे। ब्रोमीन क्या है? चलिए आंसर करिएगा, ये क्वेश्चन बिहार दरोगा में पूछा गया है सवाल। ब्रोमीन क्या है? तो सारे क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट और मोस्ट एक्सपेक्टेड है यहाँ से आने के लिए एग्जाम में। हर एक सवाल का जवाब देकर जाइएगा। ब्रोमीन एक लाल द्रव है दोस्तों, बिल्कुल सही उत्तर कर रहे हैं, D is the right answer. फटाफट आंसर करते हैं यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन पे चलते हैं। कौन सा कथन सत्य है? देखिए फिर से यहाँ पे आपके पास पांच कथन दिए गए हैं। तो शिवा शिवाजी का उत्तराधिकारी कौन था? याद रखिएगा संभाजी। जी हाँ, उत्तराधिकारी दोस्तों कौन था? संभाजी। ये तो उत्तर बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। संभाजी ने उज्जैन के हिंदी और संस्कृत के प्रकांड विद्वान कवि कलश का अपना सलाहकार नियुक्त किया था। संभाजी के बाद राजा राम के नए छत्रपति के रूप में, बिल्कुल ये यहाँ पे उत्तर सही है। तो यहाँ पे एक से ज़्यादा उत्तर सही दिख रहा है आपको, आंसर कर दीजिएगा ई। क्वेश्चन नंबर थर्टी पे आते हैं। एक स्वतंत्र राजा के रूप में शिवाजी का राज्याभिषेक कहाँ किया गया? चलिए आंसर करेंगे यहाँ पे दोस्तों, एक स्वतंत्र राजा के रूप में शिवाजी महाराज का राजाभिषेक कहाँ किया गया? आंसर करेंगे दोस्तों इट्स ए रायगढ़। दोस्तों नोट कर सकते हैं रायगढ़ में। आंसर क्या होगा? A Raigarh. Question number thirty one दोस्तों निम्नलिखित में से किस शहर में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय है? चलिए आंसर कीजिएगा जल्दी से फटाफट यहाँ पे। निम्नलिखित में से किस शहर में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय है? तो याद रखिएगा दोस्तों अमेरिका के वाशिंगटन डीसी में। D is the right answer. Note कर सकते हैं वाशिंगटन डीसी संयुक्त राज्य अमेरिका की राजधानी होती है और 16 जुलाई 1790 पर अमेरिका ने कांग्रेस ने इस सृजन को अनुमोदित किया था। ठीक है, याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर 32 दोस्तों सफ़ेद कुमुदनी कहाँ का राष्ट्रीय प्रतीक है? देखिए एक और यहाँ पे आ गया क्वेश्चन, यहाँ पे सिंबल से, और सिंबल वाला मैंने वीडियो आज दिया है 12 बजे दोपहर में, उस वीडियो को जाकर जरूर से जरूर देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। जी हाँ, आंसर करेंगे इट्स ए इटली का। नोट कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 33 पे चलते हैं दोस्तों। कवि हरिसेन किस राजा के दरबार में थे? कवि हरिसेन किस राजा के दरबार में थे? आंसर कीजिएगा दोस्तों। जी हाँ, समुद्रगुप्त।
आंसर क्या करेंगे यहाँ पे? It's a B Samudragupta. Answer हमारा बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर दोस्तों नवरत्नों का संबंध किससे है? फटाफट आंसर कीजिए, हर क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में करते रहिए। और जितने भी लोग यहाँ पे नए जुड़ रहे हैं प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करेंगे। आंसर कीजिएगा थर्टी फोर का दोस्तों, इट्स अ सी, जी हाँ चंद्रगुप्त द्वितीय is the right answer. Next question पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव। दोस्तों होयसल शैली का श्रेष्ठ मंदिर कहाँ है? चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का यहाँ पे आंसर करेंगे। अब यहाँ पे हो, हो, होयसल शैली का श्रेष्ठ मंदिर कहाँ पर है? दोस्तों हो, होयसल शैली का सर्वश्रेष्ठ मंदिर कहाँ पर है? बिल्कुल यहाँ पे आंसर कीजिएगा, जी हाँ होयसल शैली, जो कि यहाँ पे कुछ आकृतियाँ ऐसी हैं जो कि कुछ पर अन्य रूप तथा कुछ सहज गोलाई के लिए हैं। मंदिर में प्रवेश मार्ग के दोनों तरफ ही रहते हैं इसके, इसलिए आंसर यहाँ पे होगा हेलीबीड में है। B is the right answer, Halebid. यह होयसल राजवंश भी हुआ करते थे। होयसल जो है प्राचीन दक्षिण भारत के एक आभारी राजवंश हुआ करता था। इनकी राजधानी पहले बेलूर थी, है ना, पर बाद में स्थानांतरित होकर ये दोस्तों कहाँ हो गई? जी हाँ नोट कर सकते हैं ये क्वेश्चन कहाँ इसकी राजधानी पूछ सकता है, चूँकि है ना होयसल की राजधानी कहाँ थी, तो पश्चिमी घाट के पर्वतीय क्षेत्रों की तरफ, जी हाँ बाशिंदे हुआ करते थे, ये नोट कर सकते हैं। और कावेरी नदी जो है इनकी उपजाऊ घाटी हुआ करती थी, ठीक है। बेलूर के बाद इनकी जो राजधानी थी ये होले बिदु हो गई, ठीक है, होले बिदु। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, चलिए आंसर कीजिएगा। होले बिदु यानी हले बीड लिख दिया गया यहाँ पे, ठीक है, आंसर यहाँ पे जो थर्टी फाइव का है हले बीड लिख दिया गया है। चलिए क्वेश्चन नंबर देखते हैं दोस्तों थर्टी सिक्स। अब पृथ्वी की पपड़ी में निम्नलिखित में से कौन सा तत्व सबसे अधिक है? पृथ्वी की पपड़ी में, तो पपड़ी में अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा तत्व दोस्तों सिलिकॉन है, जिनका उत्तर ए आ रहा है, उत्तर सही कर रहे हैं और नोट करते रहिएगा। हर क्वेश्चन के आंसर के लिए दो नंबर और गलत आंसर के लिए पॉइंट टू नंबर काट लिए जाएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का आंसर करेंगे। भारत में काली मिट्टी किस श्रेणी में रखी जाती है? आंसर करेंगे नीचे कमेंट बॉक्स में दोस्तों। भारत में काली मिट्टी किस श्रेणी में रखी जाती है? तो इनको कहते हैं चेरनोज्म। नोट कर सकते हैं, it's C chernozem. Question number thirty eight, पृथ्वी किस तिथि को सूर्य से सर्वाधिक दूरी पर होती है? पृथ्वी सबसे जो है किस तिथि को सूर्य से अधिक दूरी पे होती है? तो डेट याद रखिएगा, मैं पहले भी बता चुका हूँ इसके आंसर। जी हाँ, it's a fourth of July is the right answer. Next question पे चलते हैं। टुंड्रा प्रदेश के निवासियों का मुख्य धंधा क्या है? टुंड्रा प्रदेश के मुख्य निवासियों का धंधा क्या है? तो ये है शिकार करना। C is the right answer, note कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, राष्ट्रीय धातु क्रम प्रयोगशाला कहाँ स्थित है? चलिए दोस्तों आंसर करेंगे यहाँ पे, राष्ट्रीय धातु क्रम प्रयोगशाला कहाँ स्थित है?
बिल्कुल याद रखेंगे दोस्तों, Jamshedpur is the right answer, D is the right answer. दोस्तों जमशेदपुर जो है ये हमारे झारखंड का एक शहर है, ठीक है, जो कि औद्योगिक शहर भी कहा जाता है झारखंड का। क्वेश्चन नंबर 41, सर्वाधिक उपग्रह किस ग्रह में है? सर्वाधिक उपग्रह किस ग्रह में है? आंसर करेंगे दोस्तों बृहस्पति ग्रह। A is the right answer, A is the right answer, note कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर 42, शकों ने कहाँ शासन किया है? चलिए शकों ने कहाँ शासन किया है? चलिए आंसर करेंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर 42 का यहाँ पे बिल्कुल सौराष्ट्र। जी हाँ, सौराष्ट्र जो है गुजरात का पार्ट होता है दोस्तों, याद रखेंगे। आंसर यहाँ पे बी हो जाएगा, इज द राइट आंसर. दोस्तों इसका जो पीडीएफ है वो आपको मैं शेयर कर दूंगा YT Education के टेलीग्राम पे। जी हाँ, YT Education का टेलीग्राम आप लोग ज्वाइन कीजिएगा ज़रूर से, याद से, क्योंकि यहाँ पे वो सारे पीडीएफ आपको शेयर किए जाते हैं। टेलीग्राम एक एप्लीकेशन है, अपने प्ले स्टोर से जाके अपने मोबाइल में डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ से आप इसके पीडीएफ को डाउनलोड करके पढ़ भी सकते हैं। तो ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा आप YT Education का टेलीग्राम चैनल। क्वेश्चन नंबर दोस्तों यहाँ पे 43, सौर ऊर्जा का उपयोग किस प्रकार के कार्य में किए जाते हैं? सौर ऊर्जा का प्रयोग किस कार्य में किए जाते हैं? फटाफट आंसर कीजिएगा। देखिए सौर कुकर से खाद्य पदार्थों को पकाने में, ये बिल्कुल सही है। सौर जल उष्मक को जल को गर्म करने में भी किया जाता है। सौर शक्ति संयंत्र के विद्युत ऊर्जा को उत्पादन करने में भी किया जाता है। ठीक है, तो एक से अधिक आंसर हो गया है तो आंसर ई कर सकते हैं आप लोग यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर 44, मराठों का कार्यकाल में चौथा क्या था? चौथा किसको कहा जाता था? जी हाँ, एक तरह का ये कर होता था दोस्तों, क्या था? टैक्स था, याद रखिएगा। आंसर सी हो जाएगा यहाँ पे। जी हाँ, मराठों के कार्यकाल में एक कर क्या होता था? एक तरह का टैक्स था, ठीक है, एक कर था। चौथा क्वेश्चन नंबर 45, वेलिजली ने शासन के दौरान घटित महत्वपूर्ण घटना को चिन्हित किया कीजिए। चलिए वेलिजली, चलिए आंसर कीजिएगा। यहाँ पे वेलिजली के बारे में क्वेश्चन दिया गया है तो थोड़ा सा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनेगा एग्जाम में, है ना, यहाँ से क्वेश्चन जरूर बन सकता है। तो याद रखिएगा ये टीपू सुल्तान की हार और मृत्यु से संबंधित है। ठीक है, ये जो लाइन है यहाँ पे ये बी हो जाएगा सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर दोस्तों 46, निम्नलिखित में से कौन सी घटना थी जिसने नए वर्ग को अंग्रेजों के खिलाफ कर दिया और जबकि प्रारंभ में ही उनके प्रति विश्वसनीय थी ये? आंसर करेंगे दोस्तों, कौन सी घटना थी? तो एक तो अंग्रेजों के द्वारा उनको दबाए गए थे, ये तो पहली मतलब सूचना थी। उसके बाद ये जो उनकी जो नई व्यवस्था थी उससे वो अंतुष्ट असंतुष्ट थे, ये भी है। जन आक्रोश भी से बचने के लिए भी ऐसा हुआ था। तो ये एक से ज़्यादा उत्तर हो गया, तो उत्तर यहाँ पे ई कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर दोस्तों 47, आपको ऐसे किसी से ईमेल प्राप्त होता है जिसे आप नहीं जानते हैं, आपको क्या करना चाहिए? देखिए मैं इसके बारे में आज एक वीडियो भी बनाया हूँ अपने चैनल पे, उफ, चलिए अपने YT Education key86 में, ठीक है, कि अगर आप जॉब वो ढूंढ रहे हैं, जॉब नहीं लग रहा है, तो फ्रस्ट्रेशन में आके बहुत सारे छात्र क्या कर रहे हैं, फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, ट्विटर पे जाके नंबर कलेक्ट कर रहे हैं लोगों का। और वो, वो ऐसे छात्र हैं जिनको यहाँ पे पढ़ाई से मतलब नहीं, वो लोगों के नंबर कलेक्ट करके आंदोलन करना चाहते हैं। आंदोलन ऐसे नहीं होता है, ठीक है। वो एक डेटा संग्रह कर रहे हैं और ईमेल के जरिए भी ऐसा किया जा रहा है। तो बिहार के छात्र खासकर मैं आप सभी को यही सम, यहाँ समझाना चाहूँगा कि ऐसे ईमेल या कॉन्टैक्ट नंबर अपने मोबाइल नंबर जो है वो फेसबुक या ट्विटर पे शेयर ना करें आप लोग, ठीक है। वहाँ से आपका मिसयूज हो सकता है नंबर या फिर आपका ईमेल आईडी। तो थोड़ा सावधान रहने का भी ज़रूरत है। अपना जो ईमेल आईडी वगैरह है किसी को भी फेसबुक जैसे बहुत लोग पोस्ट देखते होंगे, बिहार दरोगा फर्जी, बिहार दरोगा फर्जी रिजल्ट, बिहार दरोगा का नीतीश कुमार सरकार ने ऐसा किया या फिर इन सरकारों ने ऐसा क्या किया, चलिए हम लोग आंदोलन करते हैं, ऐसा करके एक पोस्ट डाल देगा और वहाँ पे बहुत सारे लोग अपना नंबर दीजिए, हम लोग एक ग्रुप बनाते हैं। और बहुत सारे लड़के क्या होते हैं कि गुस्सा जो है अपना उतारने के लिए वहाँ पे अपना नंबर शेयर कर देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना आप लोगों को वहाँ पे, ठीक है, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। वो सारे लोग आपके डेटा कलेक्ट कर रहे हैं ताकि डेटा से उनको फ़ायदा हो सके, वो अपना एडवर्टाइजमेंट कर सके या फिर कोई धांधली कर सके आपके साथ भी। तो इसी से थोड़ा सतर्क रहिएगा। तो यहाँ पे अगर ऐसा कोई मेल आए, ये क्वेश्चन बोला गया कि ऐसे कोई किसी भी ईमेल प्राप्त होता है जिसे आप नहीं जानते हैं, आपको क्या करना चाहिए, तो आंसर कीजिएगा दोस्तों यहाँ पे जल्दी से कि बिना खोले उसे मिटा देना चाहिए। उसको हम लोग स्पैम कहते हैं, ठीक है। जो बिना मतलब के एडवर्टाइजमेंट भी बहुत सारे आते हैं आपके मेल पे, तो उसको बिना खोले ही डिलीट करना चाहिए। अगर वो डिलीट नहीं किए, ओपन कर लिए उसको, तो उसमें वायरसेस भी हो सकते हैं जो कि आपके कंप्यूटर या अपने मोबाइल को हानि पहुंचा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 48, एक मेगाबाइट लगभग कितने के समान होता है? एक मेगाबाइट लगभग कितने के समान होता है? एक मिलियन बाइट के, एक एम बी। जी हाँ, नोट कर सकते हैं, C is the right answer. जी हाँ, एक मेगाबाइट एक एम बी होता है दोस्तों, मिलियन बाइट उसको कहते हैं, एक मिलियन बाइट्स के बराबर होता है। क्वेश्चन नंबर 49, मदरबोर्ड के कंपोनेंट के बीच इंफॉर्मेशन के माध्यम से ट्रेवल करता है क्या? बिल्कुल इसको कहते हैं बेस। नोट कर सकते हैं बेसेज, नोट कर सकते हैं दोस्तों, बेसेज कहते हैं इसको। मदरबोर्ड के कंपोनेंट के बीच इंफॉर्मेशन के माध्यम को जो ट्रेवल करते हैं, इंफॉर्मेशन कहते हैं इसको, पैकेजेस कहते हैं इसको, ठीक है, याद रखिएगा, बेसेज कहते हैं इसको। क्वेश्चन नंबर 450 देखते हैं दोस्तों, आपके कंप्यूटर में निम्नलिखित में से कौन सा मेमोरी दर्शाता है? आपके कंप्यूटर में निम्नलिखित में से कौन सा मेमोरी दर्शाता है? तो रैम जो है वो आपको मेमोरी दर्शाता है दोस्तों, कि कितने रैम का आपका कंप्यूटर है। जैसे चार जी बी रैम का होता है, आठ जी बी का भी आने लग गया है, दस जी बी का भी आने लग गया है रैम, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर खत्म होता है यहाँ पे आज के पचास प्रश्न। तो आज के पचास प्रश्नों में आपने कितने उत्तर सही किए ये कमेंट बॉक्स में नीचे कमेंट करके हमें ज़रूर बताएंगे। वीडियो कैसा लगा एक लाइक और शेयर करके भी हमें ज़रूर बताएंगे। रोज़ की तरह शाम को आठ बजे आप हमारे साथ जुड़िए इस क्लास में, इस मॉक टेस्ट में, जहां पे बिहार दरोगा की ये मुख्य परीक्षा कराई जा रही है। जो छात्र यहाँ पे बिहार ई एस आई या ए एस आई का तैयारी कर रहे हैं या बिहार एस एस सी मेंस का, वो भी छात्र यहाँ पे वीडियो को देख सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा और अपना अपने परिवार का।